नमस्कार दोस्तों मैंने रभीक सिंग धाकड आपके अपने वाइफाई स्टेडी पॉइंट 4.0 नामक यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है बल कारिये सक्ति इवं उर्जा आज दोस्तों हम सब मिलकर के इस टॉपिक का अध्यन करेंगे जब कार एक मोड लेती है तो वह कौन सा बल है जो हमें बाहर की और धक्का देता है दोस्तों तो उसे अपके इंदरी बल कहते हैं सीधी सड़क पर एक समान तुरन से चलने वाली कार के लिए क्या सही है कार का वेग लगातार बदल रहा है डेरियों में दूद से क्रीम अलग करने के लिए इस्तमाल की जाने वाली प्रक्रिया को अपके इंदरी करन या अपके इंदरी बल कहते हैं रोलर कोश्टर की सवारी में अभी किंदरी बल फोर्स लगता है बल फोर्स की ऐसा यूनिट है न्यूटन दोस्तों किसी वस्तू के तरल पदार्थ पर रखे जाने में उत्पन उधर्व गामी दवाब को बॉयंट फोर्स कहते हैं गर्सान यानि की फ्रिक्षन के उधरण है फर्स फर्द अकीला गया वासिंग मसीन बर्फ में सलेज का फिसलना एवं व्यक्ति द्वारा सिलाइड में नीचे की ओर फिसलना जब सीधे उपर की ओर फेंका गया एक पत्थर सीर्ज पर पहुंचता है तो इसका क्या मान होता है जब कोई पत्थर सीधे उपर की ओर फेंका गया हो तो सीर्ज पर इसका वेग तो सुन होगा तथा तुरन का मान लगभग 10 मीटर 32 स्कॉर होता है प्लेनेटरी बॉडिज के लिए कैपलर के नियमों में से एक नहीं है कक्छे अवदी ग्रह के द्रवमान पर निर्वर होती है ग्रहों के ग्रह पतों का सामान आकार क्या होता है तो अंडाकार होता है ग्रह सेटेलाइट तारा एवम आकास गंगा गैलेक्सी में से ग्रह वस्तु सोरिय के चारव ओर परिक्रमन करती है सोर मंडल का हेलियो सेंट्रिक मॉडल सर प्रथम निकोलस कॉपर निक्स के द्वरा दिया गया था अगर लिफ्ट तेजी से उपर बढ़ रही है तो एक सरीर का प्रत्यक्ष वजन वास्त्विक वजन से कम होता है यदि प्रत्वी पर आपका वजन 38 किलोग्राम है तो बुद्ध ग्रह पर आपके सरीर का वजन 14.3 किलोग्राम होगा प्रत्वी की सते पर पलायन वेग 11.2 किलोग्राम होता है निम्न तापमा, निम्न गती, निम्न दाव एवं निम्न घनत्व में से किस के कारण बादल आकास में तेड़ते हैं तो निम्न या अल्प घनत्व के कारण बादल आकास में तेड़ते हैं दोस्तों वेग बरावर होती है आवरती मल्टिप्लाइ तरंग दहरिये लोग प्रियस रहनी यानि कि ओफलाइन परिक्षा में आई हुए प्रिशन निम्न प्रकार से हैं दोस्तों 2001 से 2014 तक के वस्तो निष्ट प्रारू कुश्यन नम्बर एक निम्न बहुत तक राशियों में से किनके समान विम्य सूत्र नहीं है तो दोस्तों बल एवं दाव का विम्य सूत्र समान नहीं है क्योंकि बल का विम्य सूत्र होता है M1, L1, T-2 तोस्त दाव का विम्य सूत्र होता है दोस्तों M1, L-1, T-2 दो वेक्टर जिन का मान अलग-अलग है उनका परिनामी सुन्य हो सकता है निम लिखित में से कौन सी वेक्टर रासी है तो दोस्तों बल एक सदिसरासी है जबकि चाल उड़ जाई उमतापमान ये सब यादिसरासी है मैंना आपको वेक्टर रासीयों को याद कनने की एक ट्रिक बताई थी मित्रों वी वी को टी वी वेग विस्थापन तुरन समवेग आवेग आदी ये सबी रासीयां सदिसरासीयां होती है तुरन वगेरा सदिस रासी है दोस्तों कौन ये समवेग निम लिखित में से कौन एक सदिस रासी नहीं है तो मित्रों द्रवमान एक सदिस रासी नहीं है अगर आप से कुछन पूछा जाए कि भार एवम द्रवमान में से कौन सदिस एवम कौन सी रासी आदिस है तो मित्रों बाहर एक सद्धिस रासी है क्योंकि बाहर में परिमान भी होता है और दिसा भी होती है जबकि द्रवमान में परिमान तो होता है लेकिन दिसा नहीं होती है दोस्तों किसी सदिस का परिमान कभी नहीं हो सकता है दोस्तों क्या तो रिनात्मक किसी सदिस का परिमान कभी भी रिनात्मक नहीं हो सकता है मित्रों परिमान को इंगलिस में मेगनिटूड कहते है अधिस रासी कौन सी है तो अधिस रासी है दोस्तों ओर्जा निमन आप्सन्स में से ओर्जा एक अधिस रासी है बलागून एवं सम्वेक सदिस तथा ओर्जा अधिस रासी होती है क्योंकि ओर्जा में केवल परिमान होता है दि प्रत्वी वाईयू मंडल को किस प्रकार पकड़े रहती है तो प्रत्वी वाईयू मंडल को गुर्तवाक्रशन बल के कारण पकड़े रहती है कार के स्टेरिंग में सामिल होता है बलों का एक युग में जो विपरीद दिसाओं में तथा उसी रेखा लाइन पर कारिये करता ह एक लड़के का बहार प्रत्वी पर 600 न्यूटन है तो इसका चंद्रमा पर भार होगा दोस्तों कितना तो 1 बाई 6 होता है प्रत्वी के बहार का चंद्रमा पर भार तो कितना होगा 100 न्यूटन होगा मित्रों कोई तो अधित्तम भारसील हो जाती है निरवात में दोस्तों न्यूटन किग्रा मात्रक है दोस्तों किसका तो तौरन का तौरन का मात्रक है न्यूटन किग्रा तौरन ऐसा ही एकाई पद्धती का मात्रक है पल का मातरख नूटन तथा उस्मा एवं कारिया अत्वा उर्जा का मातरख होता है जूल यदि प्रत्वी की तरज्जा यानि कि अर्थ की तरज्जा एक परसेंट गटा दी जाए डिक्रीज कर दी जाए तो G पर क्या प्रवाब पड़ेगा यानि G बढ़ जाएगा दोस्तों प्रत्वी की सते पर किसी वस्तु का बहर 29.4 नूटन है तो उसका दर्वमान क्या होगा प्रत्वी की सत्य पर भार W बराबर M, G, M यहाँ पर द्रवमान और G गुर्टवेत्वरन और यहाँ पर भार कितना दे रखा 29.4 और हमें ग्याद फाइंड क्या करना है द्रवमान तो द्रवमान निकालने के लिए भार में G से डिवाइड कर देते हैं तो 29.4 में भाग दे द पॉइंट को काट दे जाए और अठान में से 249 को डिवाइड करेंगे तो तीन के ग्रह अंसरा जाएगा कि एक बल 0.5 बरावर द्रैमाण के ग्रह तक ट्रण तो यहां पर बला जाएगा पांच न्यूटन का यदि एक गैंद उचाई एच पर विराम की इस्तिती से फर्स पर गिरती है तो उचाई एच वाई फोर तक वापस उचलती है गैंद असा फर्स के बीच का प्रत्यास वस्थान गुनांग है तो एक वटे दो एक अंत्रिक चियात्री प्रत्वी की तुलना में चंद्र सत्य पर अधिक उची छलांग लगा सकता है क्योंकि चंद्र सत्य पर गुर्ताकरसन बल की तुलना में अत्यल्प बल लगता है क्योंकि चंद्रमा पर जी का मान प्रत्वी पर जी के मान का एक बटे च्छे हो जाता है क्योंकि चंद्रमा की सत्य पर द्रेवमान तो स्थर रहता है एवं भार में कमी आ जाती है दो के गराता सा चार गिरा के दो पिंड क्रम से ए और बी सौ मीटर के उचाई से पिंड एक साथ गराए जाते हैं तो ए और बी दोनों एक साथ प्रत्वी पर पहुँचेंगे पिंड का वेग द्रेवमान पर निर्वन नहीं करता बल की पिंड मुक्त वेग से गिरता है प्रत्वी प्रतेक वस्तु को अपने केंद्र की ओर आक्रसित करती है इसी आक्रसन के कारण मुक्त रूप से गिरने वाली वस्तु में एक नियत तुरन उत्वन होता है किसी वस्तु का भार प्रत्वी की सत्य पर डवल्यू न्यूटन है उसका भार प्रत्वी की तरज्या की आदी के भरावर उंचाई पर होगा चार बटे नो डवल्यू की और 29.49.2 मीटर प्रति सेकंड की गती से फैका जाता है उपरी दिसा में जाने वाले उसके समय की गणना कीजिए तो माना कन को उपर की और उस तम मिन्द तक पहुंचने में लगा समय टी सेकंड है तब गती का समी करन होगा यू बरावर वी माइनस जी गुना टी तो यहां पर जी का मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड तो टी बरावर 49.2 अपॉन 98 तो डिवाइड करेंगा चार सेकंड अंसर आजाएगा दोस्तों जैसा कि आप इन निम्न न्यूमेरिकलों को देख सकते हैं और यहां से समझ सकते हैं कुश्चन नमर 25 को वीडियो को पुस्ट करके कर दे तो अस्वरोई के गिरने के आसंका किस के कारण होती है तो विस्राम के जड़त्व के कारण अस्व यदि एकाएक चलना प्रारम कर दे तो अस्वरोई के गिरने के आसंका का कारण विस्राम जड़त्व यानि इनर्सिया ओफरेश्ट होता है क्योंकि एकाएक चलने के कारण अस्वरोई के सरीर के उपरी भाग जो सतंत्र होता है पीछे की ओर गिर सकता है क्योंकि अस्वारोई के सरीर का उतर भाग विराम के जड़त्व की कारण विराम मुवस्ता में बना रहना चाता है यदि किसी गेंद को और दुवादर रूप से उपर की और फेंका जाए तो गुरत्वे तुरन गेंद की गती की विप्रीद दिसामें होगा कोई साइकल सवार किसी मोड में मुड़ता है तो वह बहर की और जुकता है या आगे की और जुकता है या बीतर की और जुकता है या बिल्कुल नहीं जुकता तो कोई साइकल सवार किसी मोड में गूमता है तो वह बीतर की और जुकता है क्योंकि वह अपनी गती कम कर लेता है जिससे वह अभी केंद्री बल से अपने बाहर को संतुलित कर सके और गिरने से बस जाए कोई साइकल सवार जब किसी मोड से गूमता है तो वह भीतर के ओर जुकता है तथा अपनी गती कम कर लेता है क्यों जिससे वह इसलिए कर लेता है जिससे कि वह अभी केंदरी बल सेंट्री पेटल फोर्स से अपने बाहर को संतुलित कर सके और गिरने से बस सके अभी केंदरी बल की दिसा केंदर की ओर होती है यह है M V स्कुएर अपॉन आर के बरावर होता है जहां पर M द्रह्मान V वेग आर्थ रिज्या है एक साइकल चालक जब मोड लेता है तब अंदर की तरफ लटकता है जबकि कार का चालक उसी मोड पर बाहर को धकेला हुआ महसूस करता है इसका क्या कारण है साइकल सवार और कार का चालक दोनों ही केंद्री बल महसूस करते हैं यानि की केंद्र की ओर लगने वाला बंद्र अभी केंद्री बल सेंट्री पटल फोर्स वासिंग मसीन की कारिय प्रणाली निम ने लिखित सिध्धान्त पर आधर्थ है तो वह है आपी केंद्रन यानि सेंट्री फ्यूगल फोर्स शुन में सुतंत रूप से गेने वाली वस्तूओं का समान तुरन होता है क्रिकेट का खिलाडी तेजी से आते हुई बॉल को क्यों अपने हाथों को पीछे खीच कर पकड़ता है तो वह पकड़ता है हो सकता है कि उसे अधिक बल लगाने के लिए समय मिल जाए जब खिलाडी गेन्द को रोकता है तो गेन्द का समवेग यानि मुमेंट अम स्वन हो जाता है समवेग परिवरतन के लिए खिलाडी गेन्द को जितने अधिक समय में रोके का आवेग देने के लिए उतना ही बल लगाना पड़ेगा इसलिए वे गैंद को अंगलियों के बीच आते ही अपना हाथ पीछे की और खींचता है जिससे वे गैंद को अधिक समय तक बल लगा सके तथा यदि वे हाथ आगे ले ले जाकर गैंद को पकड़ेगा तो क्रिया पृति क्रिया के नियम के कारण चोट लगने था करने की संभावना होगी जड़त वागून का मात्रक कि ग्राम मीटर प्रतिसकार होता है नमस्कार दोस्तों आज के लिए अगर कोई गलती हुई हो तो हम उसके लिए आपके छमाप्रार्थी हैं